इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। आज जो मार्केट में कह सकते हैं एक मॉर्निंग में शार्प सेलिंग देखने को मिली थी, तो क्या ये सेलिंग और भी कंटिन्यू हो सकती है और अगर कंटिन्यू होगी तो कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल हैं, अगर वो ब्रेक होते हैं तो यहाँ पे मार्केट में फर्दर गिरावट बढ़ सकती है। तो इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चेन डाटा पे है और समझते हैं यहाँ पे Monday के लिए कैसा ट्रेडिंग सेशन रह सकता है। तो सबसे पहले अगर Option Chain डाटा को रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे 30 दिसंबर की एक्सपायरी है और मंथली एक्सपायरी है और यहाँ पे कंटिन्यूसली एक मार्केट में वीकनेस बनी हुई है। अगर बात करें यहाँ पे तो सत्रह हज़ार की कॉल पे आपको 40 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और पुट पे आपको ऑलमोस्ट 60 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। यानी सत्रह हज़ार पे अभी भी जो पुट राइटर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मार्केट को डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे और सत्रह हज़ार पे सपोर्ट बना रहे इस चीज़ पे वो कोशिश पूरी उनकी जारी है। सोलह नौ सौ पे बात करते हैं, दस लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट साइड पे सिर्फ तेईस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। ऊपर बढ़ते हैं तो सत्रह हज़ार सौ, सैंतीस लाख, सत्रह हज़ार दो सौ यहाँ पे almost fifty three lakh open interest खड़ा हुआ है। यानी सत्रह दो सौ आपके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। सत्रह दो सौ पचास का लेवल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का लेवल है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और नीचे सोलह आठ सौ जब तक ब्रेक नहीं होता है तब तक आपको एग्रेसिवली शॉर्ट नहीं करना है, क्योंकि सोलह आठ सौ के नीचे ही जाके कह सकते हैं ये जो पुट राइटर्स हैं ये अपनी पोजीशन को हल्का करेंगे और तब आपको मार्केट में जो वीकनेस है वो गहराती हुई दिखाई देगी। ये Option Chain बता रहा है अभी तक हमें, ये चीज़ हमें क्लियरली Option Chain से इंडिकेट हो रही है। अगर हम यहाँ पे चार्ट से समझने की कोशिश करें, देखो निफ्टी का चार्ट है यहाँ पे क्लियरली आपको यहाँ पे एक कह सकते हैं कि आपको क्लियरली जो स्ट्रक्चर है वो पूरा नेगेटिव साइड का बना हुआ है यहाँ पे, और एक्सपेक्टेशंस यही है कि ये जो लेवल है आपका, इसको आप ये ये आपके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है यहाँ पे निफ्टी, और अगर इसके आसपास मिलता है यहाँ पे तो यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी ही यहाँ पे ढूंढी जा सकती है। आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर देखा जाए तो इंस्टेंटली गैप अप के बाद तुरंत सेलिंग देखने को मिली थी। अगर आप देखो पाँच मिनट के चार्ट पे आपको ये क्लियरली दिखेगा, आपको खुला खुलने के साथ मार्केट गिरा। मार्केट एट 11 के वीडियो में अराउंड 11 बजे के आसपास हम यहाँ ट्रेड कर रहे थे। मैंने आपको क्लियरली बताया था अगर लो ब्रेक होके मार्केट नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर आपको अनदर 100 पॉइंट का फॉल देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ यहाँ से मार्केट थोड़ा बहुत रिकवर हो जाएगा, क्योंकि इतनी तेज़ी से नीचे आया है। देखो अगर मार्केट को एक लंबा नीचे रनअप जाना है तो ये तेज़ी से गिरेगा, फिर ये हॉल्ट नहीं करेगा, फिर ये दोबारा तुरंत नीचे चला जाएगा। बट अगर इसको रिकवर होना है और नीचे नहीं गिरना है तो सिर्फ ये इतना ही गिरेगा। और आप देख रहे हो कि जैसे ही ये खुला अराउंड 17,150 से ऑलमोस्ट इसने लो बना दिया था आपका। देखो साढ़े दस बजे तक आपका लो था 16,900 का, ऑलमोस्ट कह सकते हैं हम ढाई सौ पॉइंट की गिरावट टॉप से बॉटम तक की हमें दिख रही है। अब यहाँ पे क्या प्लान करना चाहिए Monday के लिए, उस चीज़ को हम समझते हैं। तो सबसे पहली चीज़ 15 मिनट का चार्ट लगाता हूँ। ये जो लेवल है हमारे पास, इसको हम और थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। ये परफेक्टली हमारे पास 17,300 का लेवल आता है, जो कि स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है हमारे पास। और अब हम बात करते हैं एक लो की, जो कि है आज का, ठीक है। आज का स्विंग लो ब्रेक होता है, इमीडिएटली आपको सेल करना है। स्टॉप लॉस 20 से 30 पॉइंट का आप लगा सकते हो, ठीक है। और टारगेट आपका पहला जो होगा वो होगा 16,822 का। आज का लो ब्रेक होते ही आप ये सेलिंग प्लान कर सकते हो। अगर 16,800 ब्रेक होता है तो सीधा सीधा फिर ये गैप है, ये आपके लिए निफ्टी का ये खुलता हुआ दिखाई देगा टारगेट। तो फिर 16,640 तक के टारगेट के लिए हम होल्ड कर सकते हैं अपनी पोजीशन को। ये चीज़ क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए अगर 16,800 ब्रेक होता है, ओके। अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो गैप अप में आप देख सकते हो कि यहाँ पे निफ्टी कंटिन्यूसली रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। तो जब तक ये लेवल पार नहीं होता आपका, तब तक यहाँ पे कोई फर्दर 100-150 पॉइंट की अपसाइड नहीं बनेगी। अगर ये यहाँ से स्विंग लो यहाँ से धीरे धीरे और रिकवर करके अगर 17,150 को निकालता है तो फिर यहाँ पे एक 100 पॉइंट का अपसाइड मूवमेंट बन सकता है, सिर्फ 100 पॉइंट का ही है। यहाँ से कोई बड़ी तेज़ी होगी एकदम से वो फ़िलहाल तो नहीं दिख रहा है, क्योंकि जिस तरीके से मार्केट का जो वॉल्यूम है, आपको यहाँ पे एफ I eyes और डी I eyes जो पार्टिसिपेट करते हैं, तो यहाँ पे एफ I eyes की तरफ से जो फ्लो है वो कम होता हुआ दिखाई दिया बिकॉज ऑफ हॉलीडे। तो कह सकते हैं हम कि नेक्स्ट वीक ख़त्म होने के बाद ही यहाँ पे मार्केट में फर्दर एक एक्शन बनता हुआ दिखाई देगा। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। तो निफ्टी के लिए आपके पास अपॉर्चुनिटी क्या है, यही अपॉर्चुनिटी है। अगर ये ऊपर जाता है अराउंड 17,200 पे, वहाँ पे शॉर्ट करिए, नीचे 16,800 के आसपास आता है तो वहाँ पे बाय करिए। यही यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है जो कि लेवल टू लेवल पे आपको काम करने पे मदद करेगी। बीच में आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि बीच में ये मार्केट वॉलेटाइल रहेगा, तो आपके पास ज़्यादा कुछ अपॉर्चुनिटी मिलेगी नहीं कि किस साइड बाय करें किस साइड सेल करें। तो आपको वेट करिए मार्केट को अपने एक लेवल तक आने का, उसके बाद आप शॉर्ट प्लान कर सकते हो, या फिर आप नीचे इसके गिरने का वेट करिए 16,800 के आसपास तक का, फिर आप एक बाय प्लान कर सकते हो। जो एक्सपेक्टेशंस ये है कि निफ्टी इस पर्टिकुलर सीरीज़ में 17,300 से लेकर 16,800 के बीच में ही ट्रेड करेगा। ये मेरा व्यू है इस पर्टिकुलर सीरीज़ का। bank nifty की बात कर लेते हैं तो bank nifty ने देखो 35,000 का लेवल दोबारा से तोड़ के उसके नीचे क्लोज दिया है, बट इसने आप देख रहे हो ये नीचे के लेवल पे ये लेवल है, इवन ये क्या आप इसको सीधा सीधा मान के चलो, ये 34,650 का लेवल आप मान के चलो। यहाँ पे 34,650 अगर ब्रेक होता है, क्योंकि आज इसने कंटिन्यूसली इसी लेवल पे होल्ड किया है, अगर ये ब्रेक होता है Monday को इमीडिएटली आप सेल कर सकते हो। टारगेट होगा आपका 34,300 का। ये जो लो बना हुआ है ये आपका टारगेट होगा, ठीक है, ये आपके पास टारगेट है। और अगर ये लो भी ब्रेक हो जाता है तो फिर आपके पास सीधा सीधा 34,000 का टारगेट आपको निकल के आता है। ऊपर ये यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है अराउंड 35,050 के आसपास, तो आपको जब तक ये दोबारा से 35,100 के ऊपर नहीं निकलता तो यहाँ पे कोई बाइंग बनती नहीं है। ऊपर के लेवल पे Bank Nifty अटक रहा है, तो यहाँ पे कह सकते हैं कंसोलिडेशन का बिहेवियर चल रहा है Bank Nifty का, आप देख रहे हो कंटिन्यूसली। अगर ये नीचे की तरफ निकल रहा है तो आप डेफिनेटली शॉर्ट करिए, ऊपर भले बाय करिए ना करिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट ट्रेंड जो है वो नेगेटिव है। तो आप अगर लो ब्रेक होता है पैंतीस चौंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे अगर Bank Nifty ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप यहाँ पे डेफिनेटली शॉर्ट कर सकते हो। पहला टारगेट आपके पास सीधा सीधा 34,400 का आएगा और 34,400 का टारगेट अगर ब्रेक होता है तो आप फिर 34,000 के टारगेट के लिए अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हो। ये क्लियरली Bank Nifty का व्यू है और कोई ज़्यादा ऐसा बड़ा व्यू नहीं बन रहा है यहाँ पे Bank Nifty में, जिसके बेसिस पे हम ये सोचें कि यहाँ से एक बड़ा मूवमेंट आ सकता है ऊपर की साइड या नीचे की साइड। हाँ, अगर 34,400 ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पे डेफिनेटली एक हज़ार पॉइंट तक का मूवमेंट आ सकता है, क्योंकि ये जो लेवल है ये ऑलरेडी यहाँ पे टेस्ट हो चुका है और नेगेटिव साइड डायरेक्शन चल रही है मार्केट में। जो प्राइस एक्शन है वो नेगेटिव बिहेवियर दिखा रहा है और डे पे जो ट्रेंड है वो नेगेटिव चल रहा है, तो नीचे होल्ड करना थोड़ा सा मुश्किल है, ऊपर रेजिस्टेंस ये डेफिनेटली लेता रहेगा। अगर ग्लोबल मार्केट की बात करें तो छुट्टी है आज, तो आपको यहाँ पे डाउ जोन्स में करीब लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 200 पॉइंट का उछाल देखने को मिला था। अब सीधा सीधा Monday को डाउ फ्यूचर कैसा खुलता है उस पर हम एक्शन लेते हुए दिखाई देंगे। अगर पॉजिटिव खुलता है तो थोड़ा सा गैप अप खुल सकते हैं, नेगेटिव खुलता है तो गैप डाउन खुल सकते हैं। बट हमारे पास जो व्यू है अगले 2-3 दिन का वो एक कंसोलिडेशन का ही व्यू है। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।